Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हमारे पास है साइंस का Questions Paper class 7 के लिए। ये Questions Paper है मिड टर्म का 2024-25 में। टोटल यहाँ पे दिया हुआ है 80 मार्क्स और टाइम हमारे पास है 3 आवर्स। आइए हम लोग देखेंगे क्या होना चाहिए क्वेश्चंस का आंसर। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आता है, कहते हैं सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। जो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है उसको हमको क्या करना है, टिक कर लेना है। Okay, now the first question is a unit for measurement of temperature is. देखिए टेम्परेचर को मेजर करने का क्या यूनिट होता है, तो यहाँ पे 4 ऑप्शन है। किलोग्राम तो नहीं होगा, मीटर नहीं होगा चूँकि लेंथ का होता है, किलोग्राम मास का होता है, degree Celsius the correct answer. Second हमारा टाइम का हुआ करता है, तो इसको हमने कैंसिल कर लिया। दूसरा जो क्वेश्चन यहाँ पे है, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे कहता है हम लोगों से आई स्पेशलिस्ट यूज या special instrument known as. Eye specialist कौन सा स्पेशल इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, और फर्स्ट हमारा पेरिस्कोप, ये भी नहीं होगा, बी टेलीस्कोप हमारा करेक्ट होगा, थर्ड नंबर का ऑप्थेल्मोस्कोप, ठीक है, और ये डी नंबर भी हमारा कैंसिल आउट हो रहा है। आगे हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है, smallest particle of matter is. जो मैटर होता है उसके स्मॉलेस्ट पार्टिकल को क्या कहा जाता है, तो यहाँ सारे बच्चे जानते होंगे, कंपाउंड है नो, एलिमेंट है नो, मॉलिक्यूल है नो, क्या होगा, एटम होगा। Atom is the correct answer. किसी भी पार्टिकल का, अ, किसी भी मैटर का जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है उसको हम लोग एटम से जानते हैं। और फोर्थ क्वेश्चन है symbol of iron is. Iron का क्या सिंबल होगा, थर्ड नंबर, एफ कैपिटल और E small, F E is the symbol for iron. F, F तो किसी का नहीं होता है, एन ए सोडियम के लिए हुआ करता है, आपको पता है। एन ए किसके लिए हुआ करता है, सोडियम के लिए हुआ करता है, और ए जी हुआ करता है सिल्वर के लिए, आपको पता है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन का लिंक हम दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप ले लेंगे। ये जो क्वेश्चन है इसका PDF फॉर्म आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है लिंक, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसकी हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे कहा गया है an organism that fixes nitrogen in the soil. Soil में जो नाइट्रोजन को फिक्स करता है वो ऑर्गेनिज्म कौन सा है, करेक्ट आंसर आपका है राइजोबियम, ठीक है, D number, rhizobium is the bacteria that fixes, uh, atmospheric nitrogen into the soil. और now sixth number, the reproductive part, reproductive part of the plant for sexual reproduction is its, what is the correct answer, here the flower. Okay, flower is the reproductive part, ठीक है, ये हमने देख लिया। अब आगे यहाँ पे बढ़ेंगे हम लोग ट्रू और फॉल्स की ओर। तो ट्रू फॉल्स हमारे पास आता है सिक्स टाइप का, सिक्स क्वेश्चन है, one into six, total six marks मिल जाएगा, वेरी इजी होगा। देखेंगे पहला जो क्वेश्चन है, heat is not a form of energy, heat is not a form of energy, ये हमारा फॉल्स होगा। हीट हमारा एनर्जी का फॉर्म है, हम लोग जानते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर सेकंड का आ गया है, when we stand, when we stand between a pair of parallel plane mirrors we can see an infinite number of images. बिल्कुल करेक्ट है। अगर हम लोग पैरेलल प्लेन मिरर्स के बीच में रहते हैं तो हमको कितने इमेज देखेंगे, अनगिनत इमेज दिख जाएंगे। Substances that undergo chemical change in a chemical reaction are reactant. Yes, ये भी हमारा ट्रू होगा। वो सारे सब्सटेंसेस जो हमारे केमिकल चेंज हो रहे होते हैं, जिसका जो कि जिसका केमिकल चेंज हो रहा होता है रिएक्शन में, वो हमारा रिएक्टेंट्स कहलाते हैं। और फोर्थ है soil air is important for roots to carry out photosynthesis. तो अभी आप यहाँ पे फोर नंबर को क्या करेंगे, फॉल्स कर लेंगे। फॉल्स क्यों कर लेंगे, क्योंकि आप देखिए यहाँ पे हमको क्या कहा गया है, यहाँ पे कहा गया है soil air is important for roots. तो रूट्स के लिए तो इम्पोर्टेंट है, लेकिन फोटोसिंथेसिस के लिए नहीं है। ठीक है, यहाँ पे कहा गया कैरी आउट फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस होने के लिए क्या ज़रूरी है, नहीं। यहाँ पे एयर में जो होता है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस, ठीक है, वो हमारा यूज होता है लीव्स के द्वारा। रूट्स में तो फोटोसिंथेसिस नहीं होता। Soil air is important for roots to carry out photosynthesis, false. क्यों फॉल्स है? क्योंकि हमारा रूट्स में फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा होता है, वो हमारा लीव्स में हो रहा होता है, इसलिए इसको हम फॉल्स कर लिए। आगे बढ़ते हैं, hydrochloric acid present in the stomach kills bacteria, absolutely correct है, इसको आप ट्रू कर लीजिए। जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होते हैं वो बैक्टीरिया को किल करते हैं, जो लोग फूड आइटम खाते हैं उसमें जो प्रेजेंट हुआ करता है। The stem, the stem, the stem of a plant absorbs water and minerals from the soil. Yes, ये आप, ये आप क्या करेंगे, stem of the plant, stem नहीं होता है, फॉल्स करेंगे, स्टेम नहीं होता है। यहाँ पे क्या लिख दिया, स्टेम। देखिए स्टेम लिखा है, ये वर्ड देखिएगा, the stem of plant absorbs water and minerals. Stem तो रूट्स होता है, रूट एब्जॉर्ब किया करता है, हमको पता है, लेकिन यहाँ पे क्या लिख दिया, स्टेम लिख दिया है, इसलिए ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो जाएगा। ओके, तो हमने यहाँ पे ट्रू फॉल्स कंप्लीट कर लिया है। और अब आते हैं हम लोग फिल अप की ओर।
फिलअप में हमारा जो पहला क्वेश्चन आएगा ये क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स में फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, transfer of heat from sun to the earth takes place, ठीक है, mainly through the process of, वो कौन सा प्रोसेस है, हम लोग जानते हैं रेडिएशन। ये प्रोसेस क्या हमारा रेडिएशन है। आगे है पॉजिटिवली डैश लगा हुआ है, positively and dash charge particles are called ions. यहाँ पे क्या लिखेंगे हमारा negatively, positively and negatively charged particles are called ions. आइए थर्ड है, डैश लगा हुआ है, is the tendency of similar particle to stick to one another, यहाँ पे हम लिखेंगे कोहेसन। फोर्थ की देखते हैं, फोर्थ हमारा क्या हो रहा है, ब्लैंक दे रखा है, पहले देखिए, are tiny pores through which leaves exchange gases. Yes, ये हमारा बिल्कुल सिंपल है, हम लोग यहाँ पे स्टोमाटा लिखेंगे। Stomata are the, are the tiny pores through which gases हाँ एक्सचेंज कर रहे होते हैं, हमको पता है। आगे आइए, अमीबा, अमीबा की बात हो रही है, uses dash for locomotion and for capturing its food item, very good, यहाँ पे होगा स्यूडोपोडिया। ओके, फिफ्थ नंबर में मैंने क्या लिखा, स्यूडोपोडिया। तो स्यूडोपोडिया हेल्प करता है अमीबा को इसके लोकोमोशन में। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन आता है डिफाइन, डिफाइन करना हम लोगों को, ठीक है, तो डेफिनेशन हम लोगों को लिखना है। फर्स्ट हमारा क्या डेफिनेशन यहाँ पे लिखने के लिए आया है, ये आया है टेम्परेचर। तो टेम्परेचर क्या होता है, डिग्री ऑफ हॉटनेस और coldness is known as temperature. और दूसरा है रियल इमेज, वैसा इमेज जो, uh, image formed by actual intersection of reflected ray. Reflected ray जब एक्चुअल में इंटरसेक्ट करती हैं तो जो इमेज बनता है that is the real image. This image can be obtained on screen. और नेक्स्ट है focal length. Focal length distance between focus and pole of a mirror. Mirror के जो पोल होते हैं फोकस उसके बीच का जो डिस्टेंस है that is known as focal length. Chemical reaction, chemical reaction a process in which new substances are being formed, जिसमें नए सब्सटेंसेस फॉर्म होते हैं दैट आर केमिकल रिएक्शन और chemical changes. Sewerage system, sewerage system network of pipes which carry out the waste water, ठीक है, ये हमारा जानते हैं नेटवर्क ऑफ पाइप हुआ करता है। और नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पे आता है pollination, transfer of pollen grains from anther to stigma. और लास्ट हमारा है holozoic nutrition, mode of nutrition in which a living organism take it food that is may be in solid और लिक्विड फॉर्म। यहाँ पे कितने मिल जाएंगे, two into seven that is fourteen marks. तो ये हमारा अपना हो गया, तुरंत हम लोग डिफाइन कर लिए।
फिफ्थ, अब आते हैं fifth, answer the following questions. ये हमारा है three into seven, seven questions दिए हुए हैं, थ्री मार्क्स के हैं, सारे क्वेश्चंस इक्वल मार्क्स के यहाँ पे हैं। यहाँ पे ऑप्शन भी दे रखा है, ट्वेंटी वन मार्क्स हमको यहाँ पे मिल जाता है। तो पहला explain briefly how winds are caused. देखिए विंड्स कैसे होते हैं ना, uneven heating of earth surface, जहाँ हीट ज़्यादा हो जाता है सरफेस वहाँ पे विंड गर्म होकर के अपवर्ड मूव करते हैं, वैकेंट प्लेस क्रिएट होता है। वैकेंट प्लेस को फिल करने के लिए अगल बगल से विंड तेज़ी से वहाँ पे एयर ब्लो करते हैं, जिसको हम लोग विंड कहलाते हैं। State the laws of reflection, two laws reflection के हुआ करते हैं। Angles of incidence and angle of reflection are equal हुआ करता है। Incident ray, reflected ray and normal all lie on the same plane. Option भी दे दिया है। Draw a ray diagram to show the formation of an image when object placed between center of curvature and focus of a concave mirror. Concave mirror में हमको बना के दिखाना है। जब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा हुआ है, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच रखा हुआ है, तो हमारा इमेज कैसा बनना है, यहाँ पे रियल बनना है, इनलार्ज्ड बनना है। रियल यानी इन्वर्टेड होगा और सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से बाहर ही बनेगा। ओके, तो इसको आप बना सकते हैं कुछ इस तरह से। मैं यहाँ पे स्केच कर देता हूँ, रफ स्केच। ये देखिए, ये हो गया हमारा कुछ, ये कॉनकेव मिरर की बात की गई है। यहाँ से हमने ले लिया ये प्रिंसिपल एक्सिस, ये पोल लिया, ये फोकस हो गया और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर। ऑब्जेक्ट को यहाँ रखना है, इधर से आप लेंगे पैरेलल लाइन रे, ये आपका फोकस से पास हो जाएगा, ठीक है। दूसरा आप लेंगे फोकस से, ओके, जो फोकस से लेंगे वो पैरेलल पास हो जाएगा। तो आपका ये देखिए सेंटर ऑफ कर्वेचर से बाहर बन रहा है, ऑब्जेक्ट से बड़ा है इमेज, तो इसको कुछ इस तरह से आपको बना देना था। थर्ड नंबर हमारा क्वेश्चन है, write the steps involve in writing the chemical formula of calcium and calcium phosphate. तो कैल्शियम फॉस्फेट का हमको फॉर्मूला नोट करना है और उसमें क्या क्या स्टेप्स होंगे तो ये हमको नोट करना है। तो first of all we have to write the formulas of calcium and phosphate ion. तो what is, what is the formula of calcium, uh, calcium ion, that is C A two plus, uh, and what is the formula of uh, phosphate ion, that is P O four three minus. Now after that, after writing the name and the formulas of these ions, we have to crisscross their charges. First of all we have to write the positive ion. Positive ion we have to write first, that is Ca2 plus, and after that we have to write the negative ion, that is PO3 minus, right? Here is the 2 charge, here is the 3 charge. Okay, so we have to crisscross the charges and we have to write the charge in the subscript. So Ca3, Ca3, PO4 whole twice. This is the formula of the calcium phosphate, right?
अब नेक्स्ट हमारे पास आता है ingestion of food is difficult without teeth. ये देखिए, टीथ के बिना हम फूड आइटम को ingestion of food is difficult without teeth, teeth के बिना हम फूड आइटम को निगल नहीं सक रहे हैं। क्यों? इसका सिंपल सा रीजन है कि टीथ जो है ना, teeth help, teeth help us to grind the food item, food item को ग्राइंड करने में हेल्प करता है and convert the food item into a smaller pieces and also grind. So we have to use the teeth for proper ingestion of food. Next, what is rain water harvesting? What is rain water harvesting? Rain water harvesting क्या होता है? Rain water harvesting the process of collecting rain water. Okay, how it can be done, कैसे ये होगा? तो देखिए, रेन वाटर को कलेक्ट करने के लिए हम टैंक बनाते हैं अंडरग्राउंड, या फिर ग्राउंड पे भी हम बड़ा सा टैंक ले सकते हैं प्लास्टिक का, और जितना रेन वाटर है हमारा छत का वो सबको हम कलेक्ट कर लेंगे उस टैंक पे, और उसको हम डे टू डे टाइम में, डे टू डे यूज में ले सकते हैं फॉर वॉशिंग पर्पस, है ना। कुछ भी वॉश करना हो तो उसके लिए हम उसका यूज कर सकते हैं, और इवन प्यूरीफाई करके उसको हम ड्रिंकिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं, लेकिन आफ्टर प्यूरिफिकेशन। नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन में मिलता है हमको, why is it said that plasticity and cohesion play an important role in work ability of the soil. देखिए, सॉइल प्लास्टिसिटी क्या होता है और कोहेशन क्या होता है। कोहेशन तो आप जानते हैं कि जो प्लास पार्टिकल्स होते हैं सॉइल के, वो एक दूसरे के साथ स्टिक हो सकते हैं, स्टिक चिपक के रह सकते हैं। That property is known as the cohesion. And what is the plasticity? Plasticity के वजह से हम उसके शेप को चेंज कर सकते हैं। We can change the shape, we can give the desired shape to the soil. जो सॉइल हमारा है उसको डिजायर्ड शेप दे सकते हैं। अगर वो सॉइल हमारा गीला है, ठीक है, जो क्ले होता है, तो उसको हम डिजायर्ड शेप दे सकते हैं due to the property of plasticity and cohesion. जो सिमिलर पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे से चिपक के रह सकते हैं। तो work ability of soil, soil को लेकर के अगर हमको कुछ काम करना होता है तो ये दोनों ही प्रॉपर्टी हमको इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे प्लास्टिसिटी, अगर आप क्ले सॉइल, अगर आप सैंडी सॉइल की बात करेंगे तो सैंडी सॉइल में प्लास्टिसिटी नहीं होता है, यानी प्लास्टिसिटी प्रॉपर्टी उसमें नहीं होता है, ठीक है। तो इस वजह से आप उसमें उसको शेप को चेंज नहीं कर पाएंगे। ओके, कोहेशन बहुत हद तक तो नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत कोहेशन होता है सैंडी सॉइल में, हल्का फुल्का अगर वो उसके पार्टिकल स्टिक हो सकते हैं, लेकिन प्लास्टिसिटी बहुत कम होता है उसमें। ओके, आगे हमारा आता है question number six, and the sixth question is how do rhizobium bacteria, rhizobium bacteria leguminous plant के रूट्स में पाए जाते हैं, ये आपको पता है। Okay, how do rhizobium bacteria and leguminous plant help each other in their survival. तो राइजोबियम बैक्टीरिया क्या करता है, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को फिक्स करता है सॉइल में, और उस नाइट्रोजन को यूज कर लेता है लेगुमिनस प्लांट।
तो आप यहाँ पे देखें लेगुमिनस प्लांट के लिए, लेगुमिनस प्लांट के लिए, लेगुमिनस प्लांट के लिए राइजोबियम बैक्टीरिया हेल्पफुल है। कैसे हेल्पफुल है? तो मैंने अभी समझ लिया कि राइजोबियम क्या करता है, नाइट्रोजन में, नाइट्रोजन जो एयर में प्रेजेंट है उसको वो फिक्स करता है सॉइल में, और वो नाइट्रोजन लेगुमिनस प्लांट यूज कर लेता है। अब, अब यहाँ पे एक हो गया। दूसरा हमको ये समझना है कि रा-, ये जो राइजोबियम है वो राइजोबियम जो है ना, ये, आ, लेगुमिनस प्लांट इसको कैसे हेल्प करता है। देखिए लेगुमिनस प्लांट राइजोबियम बैक्टीरिया को शेल्टर प्रोवाइड करता है, उसको रहने के लिए एक प्रॉपर स्पेस दे रहा होता है। तो राइजोबियम बैक्टीरिया को रहने के लिए लेगुमिनस प्लांट दे रहा है स्पेस, और राइजोबियम उसके एवज में क्या दे रहा होता है, नाइट्रोजन जो एटमॉस्फेयर में उसको फिक्स करता है सॉइल में, जो कि लेगुमिनस प्लांट यूज करते हैं। तो एक दूसरे को हेल्पफुल होते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं यहाँ पे, आ, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप भी कहा करते हैं। नेक्स्ट सेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, why is dispersal of seeds necessary for proper growth of plant. देखिए ग्रोथ ऑफ प्लांट, प्लांट के ग्रोथ के लिए हमको यहाँ पे सीड का डिस्पर्सल होना ज़रूरी है। अगर सीड डिस्पर्स नहीं करेंगे तो बहुत सारे जो प्लांट्स, बहुत सारे जो सीड्स हैं वो एक ही जगह पे जर्मिनेट करेंगे। जर्मिनेट होने के कारण क्या होगा, वहाँ पे जो सीडलिंग हमारा तैयार होगा उस सीडलिंग के बीच में कॉम्पिटिशन हो जाएगा। कॉम्पिटिशन किस बात को लेकर के, तो competition among their space, okay, nutrition, sunlight, ये सभी को लेकर के आपस में कंपटीशन होगा और इस वजह से वो सारे प्लांट प्रॉपर वे में ग्रो नहीं कर पाएँगे। और इस वजह से उसके प्रॉपर ग्रोथ होने के लिए हम क्या करते हैं, सीड को डिस्पर्स करते हैं। सीड डिस्पर्स होना ज़रूरी है। नेक्स्ट आता है हमारे पास डिस्टिंग्विश बिटवीन, हमको डिफरेंस लिख देना है clinical thermometer and ordinary thermometer. देखिए क्लिनिकल थर्मामीटर का रेंज होता है 35 टू 42 डिग्री सेल्सियस, ऑर्डिनरी का होता है माइनस टेन से हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, हंड्रेड टेन तक होता है। ओके, ये हमारा बॉडी टेम्परेचर को मेजर करने में यूज होता है और ये कोई भी टेम्परेचर आप मेजर कर सकते हैं, लेबोरेटरी पर्पस के लिए यूज हुआ करता है। अब यहाँ पे हमारा क्लिनिकल थर्मामीटर में किंक पाया जाता है और ऑर्डिनरी थर्मामीटर में कोई भी किंक नहीं होता है। अब इसमें मरकरी लेवल को डाउन करने के लिए जर्क देना पड़ेगा क्लिनिकल थर्मामीटर में, लेकिन ऑर्डिनरी थर्मामीटर में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अब आते हैं infiltration rate, infiltration rate and percolation rate. देखिए इनफिल्ट्रेशन रेट क्या होता है, किस रेट से पानी सॉइल के अंदर एंटर करता है, that is the infiltration rate, rate at which water enters into soil. दूसरा percolation rate, percolation rate is the rate at which water moves through the soil, soil से होकर के वाटर किस रेट से मूव कर रहा है, that is the percolation rate.
दोनों हम लोग देख लिए, कीवर्ड्स में सारे टर्म आपको मिल जाएंगे। ओके, कॉम्बिनेशन रिएक्शन हुआ करता है two or more substances combine to form a single product, जहाँ पे two or more than two substances combine करके हमारा एक सिंगल प्रोडक्ट बनाए, वो कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होता है? डिकम्पोजिशन रिएक्शन में एक सिंगल सब्सटेंस होता है जो ब्रेक करके टू और मोर सब्सटेंसेस बना रहे होते हैं। अब इसके एग्जाम्पल आप यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे कॉम्बिनेशन में आप लिख सकते हैं water हमारा जो बन रहा होता है वो कैसे बन रहा होता है, ये देखिए कुछ इस तरह से रिएक्शन हुआ करता है। ठीक है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस कंबाइन करके water बनाता है, that is the combination. Decomposition में आप लिख सकते हैं ये कैल्शियम कार्बोनेट है, अगर आप इसको हीट प्रोवाइड करेंगे तो ये calcium oxide plus carbon dioxide में ब्रेक हो जाएगा। क्लियर, ये हमारा हो गया डिकम्पोजिशन। आगे हम बढ़ेंगे self pollination and cross pollination. Pollination तो हम लोग जान रहे होते हैं कि transfer of pollen grains from anther to stigma, but self pollination क्या होता है, किसी एक प्लांट के एक ही फ्लावर में हुआ करता है। लेकिन क्रॉस पोलिनेशन क्या होता है, सेम तरह के प्लांट होंगे, एक प्लांट से दूसरे प्लांट में हो रहा होता है, एक प्लांट का जो पोलन ग्रेन है वो दूसरे प्लांट के फ्लावर के पोलन ग्रेन पे जाता है, सेम स्पीसीज का, वो क्रॉस पोलिनेशन कहलाता है। गिव रीजन की बात करते हैं, यहाँ पता है new quilt is warmer than old one. देखिए न्यू क्विल्ट जो होते हैं ना, उसमें आपका एयर स्पेस ज़्यादा होता है, वो एयर को अच्छे से होल्ड करके रखता है। अब एयर क्या है, एयर बैड कंडक्टर होता है हीट एनर्जी का, तो चूँकि उसके बीच में एयर यहाँ पे भरा पड़ा है तो हमारे बॉडी का जो हीट है उसको स्केप करने से रोक देता है। तो बेटर एयर स्पेस होने की वजह से न्यू क्विल्ट जो होता है वो वार्म हमको ज़्यादा रखता है as compare to old one. Old one में क्या होता है, वो दब जाता है, उसमें एयर स्पेस बहुत कम पाया जाता है। Convex mirrors are used as a rear view mirror in vehicle. देखिए इसका रीजन क्या है, कॉन्वेक्स मिरर हमेशा स्मॉल और इरेक्ट इमेज बना रहा होता है, उसका व्यूइंग एरिया ज़्यादा होता है। ड्राइवर के पीछे का जो एरिया होता है ना, वो ज़्यादा एरिया को दिखाता होता है। तो आप यहाँ कह सकते हैं कि कॉन्वेक्स मिरर है लार्जर व्यूइंग एरिया, ये ज़्यादा से ज़्यादा एरिया को दिखा सकता है। क्यों? क्योंकि ये ऑब्जेक्ट का छोटा इमेज बनाता है, इसलिए ज़्यादा एरिया को दिखा सकता है, कवर कर सकता है, और सीधा बनता है तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा, तो इसलिए हम इसका यूज कर रहे होते हैं। अब आगे आता है water is present in abundance but still here is scarcity of water. बहुत ज़्यादा मात्रा में water प्रेजेंट है, फिर भी स्कार्सिटी क्यों है? इसका रीज़न है कि जो water प्रेजेंट है ना, वो water हमारा सारा का सारा water हमारा प्योर नहीं है। जो प्योर water है वो मात्र थ्री परसेंट है। नाइन्टी सेवन परसेंट water आपको पता है कि सीज ओशन में पाया जाता है, जो कि हमारा यूज़ के लायक नहीं है। अब जो थ्री परसेंट water है उसमें भी हमारा बहुत सारा water अवेलेबल नहीं है, कुछ ग्राउंड water में के रूप में है, कुछ लेक्स में है, रिवर्स में है, सबको हम अवेल नहीं कर सकते हैं। एक तो वो रीज़न हो गया।
दूसरा ए रीजन हो गया कि सोर्सेस ऑफ वाटर अभी उतना ही है जितना हमारा पहले था, लेकिन नंबर ऑफ पॉपुलेशन बढ़ता जा रहा है। ओके, पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से डिमांड वाटर का ज़्यादा हो गया और उसके सोर्स बढ़ नहीं रहे हैं। जैसे आप देखेंगे आपके सिटी में अगर एक डैम बना हुआ है वाटर का, तो वो डैम आपका वर्षों से चला आ रहा है, 25 साल 30 साल, यहाँ की 50 ईयर्स भी हो सकता है वो डैम पूरे सिटी को वाटर दे रहा है। लेकिन सिटी में तो पॉपुलेशन बढ़ रहा है ना, पॉपुलेशन बढ़ रहा है लेकिन उसका जो सोर्स है वो बढ़ नहीं रहा है। ओके, और दूसरा तीसरा बात यह है कि आपका जो रेन वाटर है यानी कि रेनफॉल, रेनफॉल भी प्रॉपर क्वांटिटी में नहीं हो रहा है। उसका रीज़न है डिफॉरेस्टेशन। तो रेनफॉल भी घट गया है, पॉपुलेशन भी इंक्रीज कर गया है और सोर्सेस भी आपके नहीं बढ़ रहे हैं। ये मे थ्री मेजर्स रीज़न आपको लिखने हैं, पॉपुलेशन है ना, लिमिटेड सोर्सेस, सोर्सेस आपका नहीं बढ़ रहा है, और आपको एक और क्या लिखना था, वो लिखना था आपका रेनफॉल। रेनफॉल भी आपको प्रॉपर क्वांटिटी में नहीं हो रहा है। Mushroom is an sapro, mushroom is a saprotroph S. Mushroom saprotroph क्यों है? क्योंकि ये dead and decaying, uh, plant matter पे ग्रो कर रहा होता है, इसमें क्लोरोफिल नहीं होता है, ये खुद से अपना फूड प्रिपेयर नहीं कर सकता है। Now the last, last is draw the label, draw and label the following. हमको ड्रॉ करना है और लेबल भी कर देना है। तो क्या ड्रॉ करना है? पार्ट्स ऑफ फ्लावर और दूसरा सॉइल प्रोफाइल। तो ये बुक में बना हुआ है, आप वहाँ से देखेंगे, पार्ट ऑफ फ्लावर भी बना हुआ है और सॉइल प्रोफाइल भी बना हुआ है। डिट्टो वहाँ से ये आपको सेम टू सेम दे दिया है। आपको कितना मार्क्स देगा ये? 8 मार्क्स देगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया ना, सारे क्वेश्चंस को देख लिया। ओके, क्या आंसर होना चाहिए वो हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। So thanks for watching, have a glorious day ahead. Like this video, share with others and do subscribe my YouTube channel.